लेकिन वसीम खान से हमें कोई सुराक्त तो क्या चोटी मोटी इंफरमेशन भी नहीं मिली है इसलिए सर हम सबकी ये राय है कि इस केस को CBI को हैंड़ोवर कर देना चाहिए कुछ दूनिया की पुलिस जेसे ग्रफ्तार नहीं कर सके उस वसीम खान को कि और नहीं कर सके को संपा इससे क्यों अपने इसफां की कि एपर्टमेंट की किशक्याग होगी अपने ने किर चैज्म को नहीं सौपा जाएगा हमारे ही डिपार्टमेंट का काभिल ऑफिसर इस केस को हैंडिल करेगा तो फिर जिस ऑफिसर ने वसीम खान को गिरिफतार करके इस डिपार्टमेंट का रोथबा बढ़ाया है उसे यह केस क्यों ने दे दिया जाए बिल्कुल सब्सक्राइब यह तो अच्छे अच्यों की जुबान कुलवा चुके हैं मिस्रादाद क्या कहना है आपका सब्सक्राइब केस लेने को तयार हूं लेकि मेरी कुछ शर्ते हैं शर्ते हैं सर हम जेल में क्रिमिनल्स को इसलिए रखते हैं ताकि वो सुधर हैं लेकिन ऐसा होता नहीं है अज इतनी भ जो जो जहें वसीम खान के लिए इक स्पेशल सेल चाहिए जहां सर्फ मेरे सेलेक्टेड ओफिसे जोंगे ओके गुहेड थांक यू सर्ट अ बने देख थो मैं वैं款 में वालाई को शंदinkए जए मैं है इस आरऊ थीच प्लुके हैां अ चेह वहिए खेश्वर्य कर दोरोफ तोर्म आपने मुझे अपने साथ रखा इसके लिए थाइंक्स आईए साथ अपने चाहता सारा एरेंजमेंट वैसा ही किया है चाहे कितना भी पड़ा ओफिसरा आजाए आपकी इचाज़त के पकाया अंदर नहीं आ सकता है कि देखे साथ चारों तरफ क्लोज साकेट कैमरे लगया है इनके जरीए सेल के चपचपचप़ हमारी नजर रहेगी वह खास तोर से पसे बखाब पर कि साथ आई कि अब कि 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 अच्ग अच्ग आख अच्ग कि कि तुम लोगों की वज़ा से उसे कोई भी तकलीफ नहीं यानी चाहिए इस तर राइट वह बहुत शातिर वह तुम्हें कितना भी उक्सा है कितना भी गुसा देला अपना पर काभू रखना जिस तरह तुमने गुसे में आकर दादर वाले गुंडे के हाथ काट दी थे न वह लुक्र जिए गलती मत करना शर को सीड़ती मत करना शर खाट इस ताम क्यों गलती दो वेलकम डीसीप राजचेकर आजाद, वेलकम, अच्छा इंदिजाम किया है तुमने, लेकिन कोई फायदा नहीं होने वाला, अपनी सरकार का पाइसा बर्बाद कर रहे हो तुम, ये स्पेशल आफिसर्स, पेशल सेल, टाइट स्क्यूरिटी, वेस्ट, टोटल वेस्ट, तुम मुझसे कोई सुराग या कोई सबूत हासिल नहीं कर सकते हैं, अभी नहीं, कभी नहीं, क्योंकि तुम्हारी ताकत की हद सिर्फ इन तलाखों तक है लेकिन मेरी ताकत की हद जहां तक तुम सूच भी नहीं सकते हैं वहां तक है पहर नहीं थी कल तक अब तेरी हद इस जगह तक ही है और तुझे बागे की जिन्दगी जो बहुत कम बची है यहीं गुजारनी है तुम एक मामूली से पुलीस हफिसर हो पीम या प्रेजडेंट नहीं कि तुम जो चाहोगे वही होगा कर दो नुदाना कि लेकिन मैं जुचाहू पेंग मैन पावच अव्य D मैं तो जब चाहूं यहां से बाहर जा सकता हूं आशचाह Character करने है कि तो जब चाह आये जब चाहे चला जाया ie यहां सक जाना तदूर मेरी मर्जी के बेना तु सांस भी नहीं ले सकता है का ऐड कुछ भी कर सकता हूं यहीं तो ऑड इंद एक फिनहर मिलक आ जढूद नहीं ज़े खेचा हाल То कुरवाण हो जाने वालों की साहे वेक क appelle पर कपड़े ना हो भेह हो पित कुछ नहीं बूले हैं हम तुम लोगों का दिया हुआ एक जखम अभी तक हरा है और इसलिए इसलिए हमने फैसला किया है कि तुम लोगों के साथ सराथ पर नहीं लड़ेंगे हम अब हम फीतर खुष का हिंदोस्तान के टुकडे टुकडे करेंगे तू जिन्दा इसलिए है क्योंकि मेरी कस्टडी में है हम हाथ मिलाना भी जानते हैं हाथ उखाड़ना भी हम गांदी जी को भी पूछते हैं चंदर शेकर आजाद को भी मैं भी पहले प्यार से समझाता हूं अधियार से तू किस तरह समझना चाहता है तैसला कर ले रही इस लिस्ट में वरा नाम ही नहीं है अधियार समझ में नहीं आया पता नहीं कहां और क्या प्रॉब्लम हो गई यार अम लोग पुलीस में बढ़ती नहीं और लेकिंश्ट क्रेंड़ थे सब कुछ परफेक्ट था हां सर हाइजम लॉंग चंप इन सभी खेलों में हमारे नंबर सबसे जादा थे सर फिर भी लिस्ट में हमारा नाम नहीं है सर सर आप चेक कीजे कई कंप्यूटर में खराबी नहीं यंग मैं खराबी यहां के पूरे सिस्टम में यह जो तुम लिस्ट अधर में एकमरा करने की सुछों जाओ अधरच फिर शुनियो साथ के में आज तर दुम आज कीजिए ते वाध कीजिक्ड़ बंदार पाला यह में है कि अब देख मेरा मैसेज मेरे आदमियों तक कैसे पहुचता है हुचता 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 है हुचता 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 हुचत क्या सिर आशा देखो तुम लोग जलवाजी में वसीमखान के साथ कोछ बद करना वह पहुंच रहा हूं पुछ पष्ट इस अप हुआ कि जो हुआ है है तो इसके लिए खाना लेकैं था अचाने उसमें हमला कर दिया सर कफ़राओं मत पाजर सब्की को जाए इसे तुरूंद होस्पेटल ने जाओ कि कि दो घंटे में होस आ जाए ईए इसे इसे नियुक फिर ज़्ट राट जा आए आए हाँ हाँ है में हाँ आए कर दो जये नाव.. प्टे थे जूप एंग कर दो जूब है कर दो झाल जूब अप्ट टो तो आहे नाव आप डूम रहे जूब जूब मनननननननननन थे प्ट sun कर दो कर दो कर दो कि आज़ाद डीज़ीपी राज शेखर आज़ाद मैंने तुमसे कहा था ना कि मैं कुछ भी कर सकता हूं एक ही महीने के आसपास वह न मुझे रेस्ट के हुए लेकिन यह जलूस तो मैंने कुछी दिन पहले प्लैन किया है भाई कुछी दिन पहले थोड़ी ही देर में मेरे लोग जुलूस में शामिल हो जाएंगे फिर नारों की आवादें चीखों में तबदील हो जाएंगी मैं तुम्हारे स्पेशल सेल में बैठे बैठे थैंकड़ों लोगों का कदल करूंगा बहुत जाबाज आपिसरों ना तुम उन्हें बचा सकते हो तो बचा लो हुआ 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 हुआ